May come sir? नमस्ते सर।
बैठिए पवन जी।
Thank you sir.
पवन जी, जैसे कि आप देख रहे हैं, हम आपकी जो चेयर है वो पर्याप्त दूरी पर है।
जी।
हमने सारे कोविड मानकों को ध्यान में रखा हुआ है। हमारे सारे बोर्ड मेंबर्स वैक्सीनेटेड हैं, आशा करते हैं आप भी वैक्सीनेटेड होंगे।
जी सर।
तो अपना मास्क हटा लीजिए ताकि हम चेहरे का मिलान कर लें।
Thank you sir.
Pawan ji, अपने बारे में कुछ बताइए।
सर मेरा नाम PavanKumarNayak है सर, मैं मऊ जिले से बिलोंग करता हूँ। सर मैंने परास्नातक समाजशास्त्र 2015 में किया हुआ है, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से।
अच्छा, आपने पर स्नातक किया हुआ है जौनपुर यूनिवर्सिटी से।
जी जी जी।
अच्छा, ये पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है।
पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से जौनपुर।
तो मुझे बताइए कि आ, आपने इतनी ग्रेजुएशन, फिर उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन, परास्नातक भी आपने किया है, सिविल सेवा में क्यों जाना चाहते हैं आप? क्या उद्देश्य है सिविल सेवा में जाने का?
सिविल सेवा सर राज्य की सर्वोच्च सेवा है। इसमें सर कार्य की विविधता और कार्य चुनौतीपूर्ण क्षेत्र में काम करने का अवसर मिलेगा और साथ ही साथ मैं इस सेवा के सारे मानकों को सर पूरा करता हूँ। सर इसके जितने भी पद हैं मतलब उनकी योग्यताओं को और इसके कार्य के विविधीकरण को देखते हुए सर मैं इस सेवा में जाना चाहता हूँ।
अच्छा, समाजशास्त्र आपका विकल्प के विषय है।
जी जी सर।
समाजशास्त्र में ऐसे कौन से थिंकर आपको ऐसे लगते हैं जो आज के युग में सबसे ज़्यादा प्रासंगिक हैं?
आ, सर वैसे देखा जाए तो कहीं ना कहीं सारे थिंकर को रिलेट है आज के समाज में, लेकिन अगर हमें जहाँ तक लगता है कि वेबर जी का सिद्धांत आज के संदर्भ में ज़्यादा रिलेवेंट है। जैसे उन्होंने अधिकारी तंत्र का सिद्धांत दिया था कि आज के परिवेश में एक अधिकारी में क्या क्वालिटी होनी चाहिए, कैसे रहना चाहिए, तो वो तब भी सिद्धांत प्रासंगिक थे और आज भी प्रासंगिक हैं।
अच्छा, वेबर के सिद्धांत आपको बड़े काफ़ी प्रासंगिक लगते हैं।
जैसे अधिकारी तंत्र कैसे। जी जी सर।
अच्छा, एक कथन है, religion is the opium of mass, किसने कहा था?
जी जी। दुर्किम
ये डुरखीम ने कहा था। आप श्योर हैं?
सॉरी सर, श्योर नहीं है।
अच्छा, चलिए कोई बात नहीं। मुझे बताइए कि आपने अपनी हॉबीज़ में लिख रखा है वृद्धों की सेवा करना।
जी जी।
वृद्धों की सेवा करना, भारत के अंदर वृद्धों की सेवा के लिए कौन से कानून है?
जी जी। जैसे सर उन्हें वरिष्ठ नागरिक के रूप में माना जाता है, इन्हें बसों में, रेलवे में, इन सब में सर एक तरह से आरक्षण प्रदान किया जाता और न्याय क्षेत्र में इन्हें सर्वोपरि वरीयता दिया जाता।
हम्म, आपका शौक क्रिकेट खेलना भी है और आप 2017 से लगातार भी वर्तमान में कहीं कार्यरत भी हैं?
अभी सर मैं 2017 का इंटरव्यू दिया था सर, लेकिन अंतिम सफलता नहीं मिल पाई। और अभी सर मेरा पिछले वर्ष 2021 में सब इंस्पेक्टर पोस्ट पे चयन हुआ है, अं, अंतिम लिस्ट में सर चयन हुआ है।
कहाँ पर?
अभी सर उसका मेडिकल नहीं हुआ है, अभी लिस्ट में नाम आई।
अच्छा, मऊ तो काफ़ी सेंसिटिव है, काफ़ी ऐसा इलाका है, आप क्योंकि मऊ से आते हैं, सांप्रदायिक रूप से काफ़ी सेंसिटिव इलाका है।
जी जी, फाइनल लिस्ट में नाम आया। जी सर।
उस सेंसिटिव इलाके को देखते हुए ऐसा क्यों कहा जाता है कि मऊ में सांप्रदायिकवाद, सांप्रदायिकता काफ़ी ज़्यादा है? क्या कारण देखते हैं आप इसका, सांप्रदायिकता का?
सर पिछले कुछ वर्षों में जैसे दो तीन गुटों में, दो गुटों में विशेषकर कुछ ऐसी घटनाएं छिटपुट हुई जिसकी वजह से वहाँ की छवि थोड़ी सी नकारात्मक हुई, लेकिन फ़िलहाल हाल फ़िलहाल ऐसा नहीं है।
फिर भी अगर आप शासन की दृष्टि से देखें तो उत्तर प्रदेश शासन के हिसाब से ही, और ये अभी के शासन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, करीब पिछले सत्तर सालों के अगर रिकॉर्ड को देखा जाए तो मऊ जो है, जो क्षेत्र है, ये उन सेंसिटिव इलाकों में से है उत्तर प्रदेश के, जो कहीं ना कहीं चुनाव के पहले और चुनाव के बाद, केवल चुनाव के पहले ही नहीं, चुनाव के बाद भी चुनावी सरगर्मी मौजूद रहती है वहाँ पर, सांप्रदायिक तनाव रहता ही रहता है।
जी जी जी। जी जी। जी जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी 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 जी।
क्या कारण आपको देखने को मिलता है इसका?
सर बेसिकली वहाँ पे जो एक मुख्तार अंसारी जी द्वारा कृष्णा हत्याकांड मैटर इशू होने की वजह से पहले साल अब सर उतना नहीं है इस गवर्नमेंट में। सेंसिटिव होने का मेन रीज़न हिंदू मुस्लिम संप्रदायवाद का थोड़ा सा बढ़ावा देना, दंगा पहले के समय में, इस टाइम में सर।
सर।
वेबर आपको पसंद है ना, थोड़ा सा उससे बात कर सकते हैं वेबर से?
जी जी सर, जी
वेबर ने कहा कि पूंजीवाद का जो उद्भव है वो प्रोटेस्टेंट नैतिकता के अंदर से होता है, याद है आपको?
जी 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 सर।
तो ऐसा कहने के पीछे क्या कारण देते हैं वो?
टाइम सर वेबर जी ने देखा था कि उस टाइम में यूरोपीय संप्रदायों में प्रोटेस्टेंट ईसाई धर्म की मान्यता थी। उन्होंने उन लोगों ने बेसिकली धर्म, उस धर्म की ऐसी मान्यता थी कि हमेशा अर्थ को ही आप
प्रोटेस्टेंट में ऐसी क्या तीन चार बातें आपको दिखाई देती होंगी जिससे पूंजीवाद का उद्भव हुआ हो?
जी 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 जी। प्रोटेस्टेंट धर्म की सर ऐसी नीतियाँ थी कि आ, हमेशा पूंजी को हमेशा बढ़ाते रहिए, कि कोई भी काम करिए पूंजी के लिए करिए, आ, और पैसे का आ, फिर पैसों को उसी में रिसाइकिल कर दिए।
प्रोटेस्टेंटिज्म के दो बड़े प्रवर्तक कौन थे?
जी सर।
याद नहीं आ रहा। अच्छा, वेबर जी ने यह भी कहा कि अन्य धर्मों से तुलना की और कहा कि बाकी में पूंजीवाद के उद्भव की कोई गुंजाइश नहीं।
जी जी जी।
तो हिंदू धर्म को आज आप कहाँ पाते हैं? क्या वो पूंजीवाद को आत्मसात कर चुका है या पूंजीवाद को बढ़ावा दे रहा है? आज का प्रोटेस्टेंट क्या हिंदू धर्म है?
जी जी। नहीं सर, आज का धर्म प्रोटेस्टेंट हिंदू धर्म नहीं कह सकते हैं। हमारा हिंदू धर्म सनातन धर्म रहा प्राचीन काल से सर। आ, ये आस्था और सद्भाव का विषय रहा है। आ, लोग अपने धार्मिक विचारों को, धार्मिक विचारों के और प्रवृत्तियों की वजह से इस हिंदू सनातन धर्म का अनुपालन करते हैं। जबकि प्रोटेस्टेंट धर्म में मूलतः उसके सिद्धांत ही ऐसे थे कि आप जो भी कमाइए फिर उस फिर उसको उसी में लगाइए, फिर व्यवसाय करिए, व्यवसाय में फिर लगा दीजिए, और उनके लिए कोई चीज़ और मायने नहीं था।
धर्म का भी विकास तो होता होगा ना, स्थिर तो है नहीं, विकसित तो हिंदू धर्म विकसित हो रहा है क्या?
जी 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 जी।
आज भी केवल सनातन ही है?
हिंदू धर्म भी सर विकसित हो रहा है, समय के साथ इसमें भी बदलाव हो रहे हैं।
एक समाजशास्त्री ने कहा कि धर्म और कुछ भी नहीं, समाज में पूर्व स्थापित मान्यताओं का ही दैवीकरण है, डिविनाइजेशन।
जी जी
मतलब समाज में पहले से जो चल रहा है उसी को हमने एक दैवीय रूप दे दिया।
जी जी।
ये कौन से समाजशास्त्री थे?
सॉरी सर, नाम।
Elemental form of religion book किसने लिखी थी? अच्छा, दुर्खीम।
जी जी सर।
ठीक।
चलिए, आप वर्तमान में आपका चयन हुआ है सब इंस्पेक्टर पद के लिए।
जी सर।
अच्छा, ये बताइए, राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो का एक अपना डाटा आया है जिसमें बताया गया कि 2016 की तुलना में 2018 तक आते आते वृद्धों के प्रति जो अपराध हो रहा है उसमें करीब साढ़े तेरह परसेंट की वृद्धि हुई है।
जी जी।
क्या कारण है कि वृद्धों के प्रति अपराध इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं?
सर कहीं ना कहीं इसे हम बढ़ती जनसंख्या और महंगाई से कोरिलेट कर सकते हैं, परिवारों का होता विघटन देख सकते हैं, उसमें हिंसात्मक घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। कहीं ना कहीं पहले की अपेक्षा लोगों की ज़रूरतें बढ़ गई हैं, जिसके हिसाब से लोग सद्भाव नाम की कोई चीज़ नहीं रहेगी। मैक्सिमम की प्राप्ति के चक्कर में चीज़ों को लोग अवॉइड करते जा रहे हैं वृद्धों को।
है, वृद्धों के प्रति अपराध बढ़ा है, डाटा आपके सामने है, ठीक है, लोगों की इच्छा, लोगों का अपनी महत्वाकांक्षा बढ़ी है, तो इससे अपराध कैसे बढ़ गया?
जी जी जी। जी जी जी।
भाई आप एक एसआई के रूप में कार्य करने वाले हैं, कम से कम इस स्तर पर तो आप ही हैं, चयन होगा तो हो सकता है भविष्य में कोई और बड़े प्रशासनिक पद पे।
जी जी। जी जी। जी सर, इस महत्वाकांक्षा के चक्कर में परिवार विघटित होते जा रहा है, जिसमें भाइयों भाइयों में झगड़ा तकरार ये सब, और उनके चक्कर में वो लोग पिता की हत्या करना आ, और
मतलब आपका कहने का अर्थ है कि वृद्धों के प्रति अपराध जो हो रहे हैं वो दरअसल परिवार के में उनके बेटे द्वारा पिता की हत्या के कारण हो।
एक जेन्युइन रीजन कह सकते हैं सर, टोटली नहीं कह सकते, मतलब उसका एक कारण हो सकता है।
और क्या कारण हो सकते हैं? एक कारण ये हो सकता है, चलिए और तो इसका मतलब आप कह रहे हैं कि सामाजिक मूल्य खत्म हो रहे हैं सम, हमारे देश में।
जी जी जी। सामाजिक मूल्य हैं सर, लेकिन कह सकते हैं सामाजिक मूल्यों का अगर बढ़ती हिंसाओं के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत पहले के कंपेरिजन में ह्रास हो रहा है सर।
अच्छा, मूल्य समाज से समाप्त होते जा रहे हैं,
समाप्त नहीं होते जा रहे हैं सर, ह्रास होते जा रहे हैं।
कम हो, गिरावट होती जा रही है।
जी जी, कम होते, लोग अपने महत्वाकांक्षा के चक्कर में बुजुर्गों का सम्मान करना और इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
अच्छा चलिए ठीक है, ये बताइए कि आप ये भी देख रहे हैं दूसरी तरफ कि जो बच्चे हैं वो अपराध की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं, तो बच्चों में अपराधी प्रवृत्ति बढ़ने के क्या कारण है?
जी जी। जी जी।
जो कम उम्र के बच्चे हैं,
जी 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 जी। बढ़ती औद्योगिकरण के चक्कर में आ, सर लोग बच्चों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। बच्चों का आ, ये सोशल मीडिया और उन चीज़ों में लगा झुकाव ज़्यादा हो गया, जिसके चक्कर में वो ऐसी आ, आ, ऐसे गेम्स भी आ चुके हैं पबजी इत्यादि के रूप में, जिससे वो अपना जो हिंसात्मक गतिविधियों में लिप्त गेम ऐसे हैं जिससे वो उनका माइंड वॉश होता है और उसकी वजह से उनका
मतलब गेम देखने की वजह से वो अपराध करने लगे।
गेम सोशल मीडिया से लगे हुए और थोड़ा सा
सोशल मीडिया से कैसे क्या प्रॉब्लम हो जाती है कि बच्चे अपराध करने लगते हैं?
सोशल मीडिया में सर ऐसे कुछ आपराधिक कृत्य और इस सब चीज़ों को देखते हैं, जैसे अब कम उम्र के होने की वजह से अभी उनका मैच्योरिटी ना होने की वजह से वो जल्दी अडाप्ट कर जाते हैं और हिंसात्मक गतिविधियों में लग जाते हैं।
हाँ।
गलत संगति पड़ने के कारण फिर इस चीज़ों का अंजाम देने लगते हैं।
अच्छा, अब अच्छा चलिए, अगर आपको सुझाव देना है कि आप समाज में क्या-क्या ऐसे सुधार करेंगे जिससे वृद्धों के प्रति अपराध भी कम हो जाए और बाल जो अपराध की प्रवृत्तियां हैं वो भी कम हो जाए, क्या सुझाव देंगे?
पहला सुझाव तो सर यही रहेगा कि हमें अपने पुराने मानदंडों, मूल्यों और संस्कारों को भी आज के आधुनिक परिवेश में भी बना के रखना होगा।
कैसे बनाएंगे?
उनके
ये बना के रखना होगा तो आदर्श बात होगा ना, बनाएंगे कैसे?
जी जी। परिवार को सर वृद्धों के साथ भी कुछ टाइम एक्सपेंड करना होगा। जैसे आजकल
परिवार के लोग वृद्धों के साथ टाइम स्पेंड कर, आप तो कह रहे हत्या कर देते हैं।
नहीं नहीं, महत्वाकांक्षा के चक्कर में कर दे रहे हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए, वो तो नेगेटिविटी थी सर।
हाँ, तो कैसे उसको सुधारेंगे?
जी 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 जी।
अब समय बिताने का मौका देंगे तो, तो हत्या कर देंगे ना।
आ, एक आदर्शवाद स्थापित करके उन आ,
वही तो मैं पूछ रहा हूँ, कैसे आदर्शवाद आएगा, कैसे सुधारेंगे इस व्यवस्था को? चलिए कोई बात नहीं सर।
उनके विचारों का सर।
पवन जी, मुझे बताइए, ऑपरेशन कायाकल्प क्या है उत्तर प्रदेश का?
जी सर। सर
नहीं पता? कोई बात नहीं। अभी आपने देखा होगा कि इस बार के बजट में ऐसा प्रावधान किया गया है कि हर थाने में साइबर हेल्प डेस्क बनाई जाएगी।
जी जी।
ठीक है, इसके लिए सर्टिफाइड क्राइम प्रिवेंशन स्पेशलिस्ट की नियुक्ति करी जाएगी जो हर थाने पर रहेंगे।
जी।
साइबर अपराध क्यों बढ़ रहे हैं, खास करके कोविड महामारी के बाद, आपको क्या लगता है?
कोविड महामारी के बाद सर सारी गतिविधियाँ इंटरनेट द्वारा जुड़ चुकी हैं, डिजिटलाइजेशन को थोड़ा सा बढ़ावा मिला है और डिजिटल माध्यम से ही साइबर अपराध किए जाते हैं, जिसकी वजह से सुविधाओं के साथ साथ इन अपराधों का भी थोड़ा सा बढ़ना देखा गया।
आजकल हम देखते हैं कि लोग सरकारी नाम से लोगों के बायोमेट्रिक घरों में प्रवेश कर जाते हैं। सरकारी की सरकारी विभाग से हम आ रहे हैं और घरों के बाहर वृद्ध लोगों को जाते हैं, उनके बायोमेट्रिक स्कैन करवा लेते हैं, आधार का डिटेल मांगते हैं कि सरकार ये योजना से आपकी बिजली फ्री करेगी और पूरा अकाउंट खाली करा देते हैं।
जी जी। जी सर।
इस तरीके की जो जो कृत्य हो रहे हैं इसको अगर आपके संज्ञान में आता है और अगर आप उस ज़िले के अभी अभी पोस्टिंग आपको मिली हुई है, वहाँ पर आप किसी क्षेत्र के dy.
जी।
S. P. बनाए गए हैं, तो इस स्थिति को आप कैसे निपटेंगे?
जी जी। सर सर्वप्रथम हम जिस जगह पे घटना हुआ उस थाने से संपर्क करेंगे, उसको उसका कारण सम, समझेंगे और वहाँ पे
घटना हो जाएगी तब आप मतलब एक्शन करेंगे, मतलब ऐसा ना हो उसके लिए क्या करेंगे?
जाग जी उसके लिए सर हम जागरूकता वहाँ पे जागरूकता फैलाने का प्रयास करेंगे, वहाँ लोगों को समझाने का प्रयास किया जाएगा थाने के द्वारा, और ऐसा हेल्पलाइन नंबर या ऐसा कुछ टोल फ्री नंबर अपना या चाहे थाने द्वारा विकसित किया जाएगा कि ऐसा कोई अगर संदिग्ध मिलता है तो तुरंत उसको सूचित किया जाए, जिसके द्वारा एक्शन लिया जा सके, और ऐसे चीज़ों पर ध्यान न देने के लिए कहा जाएगा विदाउट वेरीफाई किए।
थैंक यू पवन जी, आपका इंटरव्यू समाप्त होता है, अब आप जा सकते हैं। धन्यवाद। बैठिए पवन जी। कैसा था पवन जी इंटरव्यू आपका?
एवरेज था सर।
एवरेज था? अभी अच्छी बात तो है नहीं।
जी जी।
अच्छी बात है। कब है आपका इंटरव्यू फाइनल?
तीन तारीख को है सर। अभी सर सब्जेक्ट पढ़ नहीं पाया था।
सब्जेक्ट नहीं पढ़ पाए थे ना?
जी जी।
अच्छा, पहली बात तो ये बात ध्यान में रखिए कि जैसे आप अभी बैठे हैं, ये पोस्चर बैठने का एकदम सही नहीं है, है ना?
जी जी।
थोड़ा सा अपना पैर को, इसको हम लोग कहते हैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट में मेन स्प्रेडिंग।
जी जी।
जब मेन कुर्सी पर बैठता है तो वो ज़्यादा स्पेस एक्वायर करता है बनस्पत फीमेल से, फीमेल सिकुड़ी हुई महसूस करती है, ठीक है ना?
जी जी।
तो ऐसे जेस्चर को पेट्रियार्कल नोशन से देखा जाता है, है ना, पुरुषवादी मानसिकता से देखा जाता है।
जी जी। जी जी।
तो कभी भी ऐसे नहीं बैठना है, आप अपना हाथ रखिए, एकदम तन करके बैठिए।
जी।
प्रशासक हैं आप और ऑलरेडी अभी आपने ये जो इंटरव्यू बोर्ड में जगह हासिल करी है, ये किसी ने आपको एहसान के तौर पर नहीं दी है, आपने लड़ा है इसके लिए, मेहनत करी है और आपने इस अपनी जगह सुनिश्चित करी है, ठीक है?
जी। जी जी। जी जी।
तो आप हर उस व्यक्ति की तरह हैं जो इस पद के लायक है, तो ये बात हमेशा अपने ध्यान में रखिएगा।
जी जी।
और कोई भी ऐसा नहीं कह सकता कि आप इस पद के लिए उपयुक्त नहीं हैं। आपके अंदर वो बात है, पर्सनालिटी है आपकी। हाँ, एक आध सवाल में कुछ ज़रूर जिसमें कभी-कभी ध्यान में रखने वाली बात होती है। मुझे लगता है कि आपका पहला मॉक इंटरव्यू है।
जी जी।
इसके पहले आपने आयोग का इंटरव्यू दिया है?
सत्रह में दिया था सर।
सत्रह में दिया था। कितने मार्क्स थे?
नाइन्टी थ्री सर।
हाँ, दो सौ में से तिरानवे नंबर थे।
जी जी जी।
तो वो भी बहुत अच्छे मार्क्स तो है नहीं।
नहीं नहीं,
कितने मार्क्स से रुक गया?
चार नंबर कम हो गया था।
चार नंबर से। कौन सी पोस्ट मिलती नहीं तो?
नायब मिल जाता।
देखिए अभी क्या है ना कि लार्जली अगर मैं आपकी पर्सनालिटी का आकलन करूं आपके आज के इंटरव्यू के परफॉर्मेंस से, तो कुछ बहुत ही जिसको हमने कहा जघन्य अपराध आपने किए, बाकी आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, ये आपका मेरिट है। पहला जघन्य अपराध क्या है? आपने किसी राजनेता का नाम ले लिया। कभी भी बोर्ड मेंबर्स के सामने पॉलिटिकल सेंसिबिलिटी को क्वेश्चन मत करिए। हो सकता है वो राजनेता हमको पसंद हो, इनको ना पसंद हो।
जी जी।
ये नियम है सबसे पहला कि राजनीतिक दल या राजनेताओं का किसी भी प्रकार से नाम नहीं लेना चाहिए।
जी जी।
ठीक है, ये बहुत ही ज़रूरी बात मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आज आपने राजनीतिक दल का नाम ले लिया, हो सकता है मुझे वो राजनीतिक दल ना पसंद हो, हो सकता है।
जी जी।
मैंने आपसे मऊ के ऊपर क्वेश्चन पूछा, प्रश्न पूछा कि सेंसिटिव है, तो आपको तुरंत ही बताना चाहिए था। बिल्कुल स्वाभाविक सी बात है सर, भारत एक ऐसा देश है, बहुत सारे धर्म हैं, बहुत सारी विविधताएं हैं, उन विविधताओं में चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा आते हैं। राजनीति क्योंकि सर चढ़ करके बोलती है, उत्तर प्रदेश वैसे ही लोकतांत्रिक रूप से, राजनीतिक रूप से बड़ा सक्रिय रहता है, तो राजनीति एक बहुत बड़ा कारण है। और उस क्षेत्र में जो वहाँ की जनसंख्या आबादी है वो मिश्रित आबादी है, जिसके कारण सर विशेष वर्गों के बीच में राजनीतिकरण होता है, हो जाता है, जिसके कारण सांप्रदायिक तनाव बना रहता है। सिंपल सा जवाब था।
जी जी।
क्यों इतना आप नाम ले रहे हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का कि इनकी हत्या के बाद ऐसा हो गया तो इनकी हत्या के बाद?
सॉरी सर, नहीं जैसे हमें लगा कि घटनाक्रम जानना चाहते हैं दोबारा पूछने का सर।
नहीं नहीं नहीं, दोबारा पूछने का सब मेरा आश्रय यही था केवल कि हम आपसे पूछना चाह रहे थे कि हो क्यों रहा है वहां पर कुछ।
जी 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 सर।
दूसरा एक सबसे बड़ी बात सर के क्वेश्चन में आपने थोड़ा सा देखा, कभी भी जब भी सवाल पूछे जाएं आपसे, कभी भी सवाल जब भी पूछे जाएं, बैलेंस्ड बनाना है।
जी जी।
जैसे कि आपको कभी किसी को बोलना है ये योजना खराब है, है ना, मान लीजिए योजना खराब ही हो गई, कोई फर्स्ट कोई काम नहीं किया इस योजना ने, फिर भी आप बोर्ड मेंबर्स के सामने ये तो नहीं बोल देंगे कि ये योजना बहुत ही बेकार थी।
जी जी सर। जी सर। नहीं नहीं।
आप ये बोलेंगे ना कि ये योजना ने उस पर आधार पर काम नहीं कर पाया, उतना रिजल्ट नहीं दे पाया पॉजिटिव, है ना, इस पर त्रुटियां रह गई सर, मेहनत करने की ज़रूरत थी, ग्राउंड लेवल इम्प्लीमेंटेशन थोड़ा कमज़ोर रह गया था, है ना, वास्तविकता में इसको लागू करने में थोड़ी सी दिक्कतें हो गई थी।
जी जी। जी जी।
ये सारी बातें आप बताएंगे। तो जब भी आप अपने आंसर को फ्रेम करिए, संतुलित फॉर्मेट में फ्रेम करिए, और अंदर से आपको कॉन्फिडेंस खुद फील होना चाहिए।
जी जी। जी जी।
आप क्यों कॉन्फिडेंट कम थे मुझे बताइए, किस बात की कमी है? आप तो आने वाली पीढ़ियों को जो मऊ से निकलेंगे, जौनपुर से निकलेंगे, आजमगढ़ से निकलेंगे, गाजीपुर से निकलेंगे, इन सब युवाओं के लिए तो प्रेरणा रहेंगे आप।
जी जी।
गांव से निकल करके आयोग के इंटरव्यू तक पहुंचना साधारण हर किसी के बस की बात नहीं होती। सबके लिए तो प्रेरणा रहेंगे आप।
अभी सब्जेक्ट सर सही से पढ़ नहीं पाया था ना, तो थोड़ी अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं आ पाया था।
एक तो भाषा थोड़ा ध्यान रखेंगे कि इसके चक्कर में यह हो गया, इसके चक्कर में यह हो गया, ठीक है ना।
जी सर। सॉरी सॉरी सर।
ये सब इनफॉर्मल है,
तो ये बड़ा कैजुअल भाषा थी यहाँ पर, और इतना बोर्ड के सामने इस तरह की भाषा का तीन सीनियर लोग बैठे होंगे, उन सीनियर लोगों के सामने कि उसके चक्कर में ऐसा हो गया, उसके चक्कर में ऐसा हो गया, तो ये तो बड़े भाषा को लेकर समस्या है ना सर।
जी जी। सॉरी सॉरी।
तो आप ये बात समझिए कि जो हमारे ऑनरेबल बोर्ड मेंबर आपको सलाह दे रहे हैं बहुत ज़रूरी है। ये सारे इनफॉर्मल वर्ड्स हैं, इनको नहीं बोलना है। कभी-कभी ऐसे वर्ड्स आम बोलचाल भाषा में तो अच्छे लग जाते हैं, लेकिन जब आप ब्यूरोक्रेट्स के सामने बैठते हैं, क्योंकि आपके अंदर अगर वो पोटेंशियल ना होता सत्तर से पचहत्तर वाला, तो हम आपको नहीं, क्योंकि आपके अंदर है वो बात, क्योंकि आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, आप एकदम कॉन्फिडेंटली अगर जवाब देंगे, आप, आप एकदम एक ऐसे प्रशासक बनेंगे कि नहीं, जो आपने कह दिया समाज में वो आप बदलाव लाएंगे तो लाएंगे, जो आपने प्रॉमिस किया है वो होगा ही होगा।
जी जी।
हम्बल बैकग्राउंड है आपका, ग्रामीण परिवेश से आते हैं, ज़मीनी स्तर पर आपको समस्याएं पता है, और ऐसे ही लोग शासन तंत्र में जब आते हैं तो समाज में एक अच्छा खासा बदलाव लाते हैं।
जी जी। जी।
ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। मुझे लगता है कि आप अगर इन पहलुओं पर काम करेंगे, निसंदेह निसंदेह कोई आपको मतलब रोक नहीं सकता इस परीक्षा के लिए उत्तीर्ण करने से। मेरिट लिस्ट में हम आपका नाम जरूर देखेंगे।
Thank you sir.
ठीक है, बस सर ने जैसा बताया, कुछ सजेशन सर ने हम लोग ने दिया आपको, वो सजेशन को आंख बंद करके पालन करना है, बट अपने आप को मजबूती से, क्योंकि आपको आने वाली युवा पीढ़ियों को देखना है, ठीक है ना।
जी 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 सर।
आप अभी उन्नीस सौ तिरानवे में जन्म लिए हैं, मऊ से आप आते हैं, तो आने वाली युवा पीढ़ी तो देखेगी ना कि मऊ से हमारा एक बड़े भाई निकले हैं, वो आने वाले पीढ़ी देखेगी, उनको आपको प्रेरणा देना है।
जी जी।
ठीक है, पिछड़े जितने भी इलाके हैं, ऐसे इलाके जो पूर्वांचल से जो आते हैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश का भी तो विकास वैसे ही नहीं हो पाया बहुत अच्छे तरीके से, है ना।
अच्छे तरीके से नहीं हो पाया। जी।
तो ऐसे चीज़ों में आपको कॉन्फिडेंटली बताना है कि आपको कोई एहसान करके आपने जगह नहीं हासिल करी है, या आपके मेहनत से, दृढ़ संकल्प से आपने हासिल करी है और आप इसको लेकर जाएंगे वहाँ से।
जी
तो ऐसा परफॉर्मेंस आपको जा करके वहाँ पर देना है। और जो भी आप बोलिए, मान लीजिए एक कंटिन्यूसली एक हैबिट देखा गया, क्योंकि जो एक बोर्ड मेंबर्स ने भी सजेस्ट किया कि आप हर जवाब को देना चाह रहे थे, उसके बारे में पता है नहीं है, हर जवाब को देना चाह रहे थे। ये नहीं करना है, ये कभी नहीं करना। जो जवाब आपको नहीं आता ना, वो जवाब नहीं देना है। नॉलेज का तो टेस्ट हो गया ना मेंस में, नॉलेज तो आपका टेस्ट हो गया, प्री में भी हो गया, मेंस में भी हो गया।
जी जी।
ये आपकी पर्सनालिटी। जब आपको कोई जवाब नहीं आता उसको बाद अगर आप ट्राई करते हैं ना, तो ये इंटीग्रिटी का इशू है।
आपके अंदर झांक करके देखने वाली बात है कि क्यों आप जवाब दे रहे हैं बेमतलब का।
जी जी।
तो जो जवाब नहीं आता उसको मुस्कुराना है उसी समय पर। सॉरी सर, जैसे आप अभी मुस्कुरा रहे हैं वैसे बोल देना है कि सर मैं इस, थैंक यू सर, मैं ज़रूर इसको देखूंगा, मुझे अभी फ़िलहाल इसके बारे में जानकारी नहीं है।
जी।
बस दूसरे सवाल पर वो आएंगे, है ना।
हाँ सर, ध्यान देंगे आगे सर।
तो कोशिश करिए, बाकी मुझे लगता है कि आप तैयार हैं, तो इन बिंदुओं पर काम करेंगे तो मुझे लगता है कि निसंदेह आपका परिणाम सकारात्मक होगा।
जैसे सर हमने प्रेफरेंस डिप्टी एसपी को रखा हुआ है।
हम्म, पहले
जी जी। तो मैं उसके बारे में सर पूछना चाहता हूँ कि वहाँ पे कैसे कोरिलेट करें।
आपसे अगर क्वेश्चन पूछेगा डेप्यूटी एसपी आपने पहले प्रेफरेंस पे क्यों दिया, तो आप बताइएगा कि सर मेरा टेम्परामेंट वैसा है, जिस तरीके से पुलिस के तरफ मैं काफ़ी आकर्षित रहा हूँ, पुलिस समाज में एक एक सकारात्मक बदलाव ला सकती है, ठीक है ना।
जी जी।
अनुशासन आ, मैंने जीवन में अपने आधार माना है और वो यूनिफॉर्म जो पुलिस है वो एक उसमें दर्शाएगा। अनुशासन से पुलिस का पूरा जीवन चलता है। क्यों आपने डीएसपी भरा, कोई तो कारण होगा ना।
जी जी जी।
तो कारण क्या होता है जनरली डीएसपी को लोग डालते हैं प्रेफरेंस, क्योंकि उनको लगता है कि वो आईपीएस या पीपीएस की पोस्ट के साथ जस्टिस कर सकते हैं, केवल यही तो उद्देश्य होता है।
जी जी जी।
और आपको वहाँ बताना है कि मैं जस्टिस कर पाऊँगा, मेरा टेम्परामेंट वैसा है, सामाजिक तबका है, उनको संरक्षण प्रदान कर सकता हूँ मैं।
सर ये नहीं कह सकते कि वर्दी के लिए आप अगर और ऐसे स्वभाव के लिए जाते हैं तो पुलिस अधीक्षक डालते पहले या डिप्टी जेलर डालते हैं, जैसे अब मेरा ओपिनियन है, इस पे क्या आप कहेंगे?
आपने डीएसपी डाला है ना, तो क्या दिक्कत है उसमें?
जी। नहीं नहीं, बोर्ड मेंबर अगर ऐसा कुछ कहें कि आपने अगर वर्दी और ये अनुशासित और यही सब चाहिए तो पुलिस अधीक्षक पहले डालते हैं।
लेकिन वो सर सीमित दायरा होता है ना, हाँ, व्यापक दायरे की वजह से।
हाँ, व्यापक दायरे की वजह से इसको रखा।
इसमें जब आप इसमें रहेंगे तो हर फील्ड में आपको काम करने,
और सर इन्हीं सब क्वालिटी के कारण सर अभी मेरा जल्दी में सब इंस्पेक्टर पद पे चयन हुआ है, जिससे मैं थोड़ा सा सर प्रोत्साहित उत्साहित होकर।
और आप इसमें पूरी बातें बताएंगे ना उनको कि हम समाज के अंदर जो पुलिस का डर है, जो पुलिस के आज की डेट में जो पुलिस का फोबिया है उसको दूर करने में सर मैं प्रयास करूंगा।
जी जी। जी जी।
आज की डेट में पुलिस को गलत दृष्टि से देखा जाता है, है ना।
जी जी।
पुलिस का दर्द कोई नहीं समझता क्योंकि पुलिस से डर है लोगों को।
जी जी।
चौबीस घंटे की ड्यूटी होती है पुलिस वालों की, ये तो आपको पता ही है, है ना।
जी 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 जी।
तो ये बात सब बुनियादी बातें आप बताइए वहाँ पर कि इस चीज़ को मुझे, मैं कोशिश करूँगा कि समाज से जो जो डर है ये मैं अपने ड्यूटी के दौरान इसको दूर करूँ।
जी जी।
महिला सुरक्षा, महिला सशक्तिकरण, इन सब चीज़ों में पुलिस को अच्छा मौका मिलता है काम करने का, ठीक है।
जी जी।
प्रदेश को सुरक्षित माहौल, जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, चुनौतियाँ बढ़ती जा रही हैं, वैसे वैसे हम लोग के लिए और भी दिक्कतें हैं। बस यही, बहुत सारी शुभकामनाएं।
Thank you.